तो दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल देखा है, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि सर Mutual Fund के जितने भी फंड हैं उन सभी फंड में से सर एक ऐसा इकलौता फंड है जिसको Mutual Fund का राजा बोला जाता है, उसका नाम है Quant Mutual Fund. अब Quant Mutual Fund के अंदर ये नहीं है कि large cap, mid cap, small cap, flexi cap, नहीं, जितने भी फंड्स हैं क्वांट के वो सारे फंड ऐसे हैं जो आपको बेटर रिटर्न बना के देते हैं अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो, ठीक है। तो बात ये आती है कि सर ये ये जो Mutual Fund ऐसा क्या करता है, पैसों को इन्वेस्टमेंट किस तरीके से करता है जिससे हमको एक्चुअल में इतना रिटर्न मिलता है, और ये इतना अग्रेसिव क्यों होता है कि पल भर में ऊपर चले जाता है, पल भर में डाउन चले जाता है। तो उसकी कंप्लीट आपको जानकारी बताऊंगा। ऐसे कंप्लीट तीन पॉइंट हैं दोस्तों जिस पे ये वर्क करता है। एंड जितने भी Mutual Fund है ये तीन पॉइंट पे ध्यान नहीं देते हैं, सिर्फ ये इकलौता एक ऐसा Mutual Fund है Quant Mutual Fund जो ये तीन पॉइंट पे काम करता है, इसलिए हमको फ्यूचर में अच्छा खासा कॉर्पस बना के देता है और उसमें आपको रिस्क भी ज्यादा देखने को मिलता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों वीडियो शुरू हो उससे पहले मैं विकास स्वागत करता हूं आपका Grow Business Finance Hub में। दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि Mutual Fund से रिलेटेड हर वीडियो आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों क्वांट के जितने भी फंड है इतना अग्रेसिव क्यों है, अगर आपको ये चीज़ जाननी है तो ये तीन पॉइंट आपको समझने होंगे, क्योंकि दोस्तों ये तीन पॉइंट इतने मेजर हैं दोस्तों, ये कोई से भी फंड नहीं अपनाते हैं। सिर्फ क्वांट के ऐसे Mutual Fund है दोस्तों ये तीन पॉइंट पे ज़्यादा काम करते हैं। पहले ही मैं आपको ये चीज़ बता दूं, क्वांट में मैं आपको ये नहीं बता रहा हूँ कि quant small cap, quant flexi cap, quant large cap या Quant mid cap. क्वांट के जितने भी फंड है दोस्तों, ठीक है, क्वांट एक ऐसा इकलौता Mutual Fund है जिसके जितने भी Mutual Fund है, जितने भी फंड है क्वांट के अंदर, क्वांट की जितनी भी स्कीम है सारी बेटर है, सब आपको अच्छा रिटर्न बना के देती हैं। सभी ने अपने बेंचमार्क को अच्छे तरीके से बीट कर रखा है लास्ट टेन ईयर का अगर आप डेटा एनालिसिस करो तो। यहाँ पे क्यों है दोस्तों, तो यहाँ पे ये चीज देखो, ये इन्वेस्टमेंट जो फिलोसफी है इनकी, ये तीन चीजों पे काम करते हैं एंड बाकी के जितने भी फंड है ये तीन चीजों को छोड़ देते हैं। तो पहला हमारा पॉइंट क्या है, स्टेइंग एक्टिव। सर ये स्टेइंग एक्टिव का मतलब क्या है? स्टेइंग एक्टिव का मतलब ये है कि इसमें जो फंड मैनेजर होता है ये किस पे विश्वास रखता है, बाइंग एंड सेल पे। अब सर ये बाइंग एंड सेल क्या होता है, तो कहने का मतलब ये है, जैसे मान लीजिए क्वांट का कोई सा भी फंड है, large cap, small cap, mid cap, कोई सा भी ले लो। जैसे मान लो उसने 50 से 60 कंपनी में क्या कर रखा है, अपना पैसा इन्वेस्ट कर रखा है, ठीक है। अब फंड मैनेजर को पता पड़ा कि मार्केट में कोई ऐसी नई कंपनी आई है जिसमें अगर हम इन्वेस्ट करेंगे तो हमको काफी अच्छा बेनिफिट्स होगा, तो वो क्या करेगा, इसमें से सेल करेगा अपना पैसा और किसमें से डाल देगा, किसमें परचेज कर लेगा, जो नया फंड मार्केट में आया है, जो नई कंपनी मार्केट में आई है।
ठीक है। ये ये चीज़ नहीं देखते हैं कि वो कैसी है, कंप्लीट एनालिसिस कर लेते हैं कि हाँ अगर हम इसमें पैसा लगाएंगे तो हमको बेनिफिट्स मिल सकता है। उस टाइम ये ये नहीं सोचेंगे कि अगर हमने डाला ये नेगेटिव चलेगा या डाउन हो गया तो क्या होगा। बस ये अग्रेसिव माइंड रहता है, सिंपली पता पड़ा कि हाँ इसका मार्केट अच्छा होने वाला है, तो सिंपली इनकी जो भी होल्डिंग है जिसमें इन्वेस्ट कर रखा है उसमें से पैसा निकाला और नया इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर दिया। तो ये क्या करते हैं, स्टैंड एक्टिव, ये चीज़ मतलब है। और दूसरे फंड क्या करते हैं, तो जैसे मान लीजिए एच डी एफ सी, मैं एग्जांपल के लिए रहा हूँ H D F C fund, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए एच डी एफ सी ने इन्वेस्टमेंट कर रखा है 50 से 60 कंपनी के अंदर, ठीक है। अब इसको पता पड़ा कि मार्केट में कोई ऐसा नया कंपनी आई है, कोई नया ऐसा इन्वेस्टमेंट आया है जिसमें अगर हम इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हमको अच्छी ग्रोथ मिल सकती है। लेकिन इसके फंड मैनेजर क्या करते हैं, वो रिस्क नहीं लेते हैं। वो सिंपली क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए कोई इन्वेस्टर है, जैसे मान लीजिए आज की डेट में इनको पता पड़ गया कि कोई ऐसा फंड आया है मार्केट में या कंपनी आई है जिसमें अगर हम इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हमको अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है, और आज ही के दिन इन्वेस्टर ने इन्वेस्ट कर दिए, किसी इन्वेस्टर ने इन्वेस्ट कर दिए 1 लाख रुपए H D F C fund में, तो ये 1 लाख रुपए पता है किसमें लगाएंगे, ये इसमें नहीं लगाएंगे कि जो नया फंड लॉन्च हुआ है, नई कंपनी लॉन्च हुई है, नहीं, ये किसमें लगाएंगे, जो एक्चुअल में इनका इन्वेस्टमेंट इनने कंटिन्यू कर रखा है ना उसमें लगाएंगे। इसलिए क्या है दोस्तों, जो हमारा क्वांट का फंड है वो काफ़ी अग्रेसिव रहता है, इसमें रिस्क के चांस इसलिए रहते हैं क्योंकि ये बाइंग एंड सेल पे ज़्यादा विश्वास रखता है। जैसे मान लीजिए 50 से 60 कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर रखा है, अब इसके पास और ज़्यादा पैसा आया, इन्वेस्टर है उनने इन्वेस्ट और ज़्यादा करा, तो ये क्या करेगा कि जितना भी पैसा आया है वो किसमें लगाएगा, जो इसको लग रहा है कि हाँ जो नए जो नए इन्वेस्टमेंट मार्केट में आ रहे हैं, जो नई कंपनी मार्केट में आ रही है उसमें ये पैसा इन्वेस्ट कर देगा। ये बिल्कुल भी नहीं सोचेगा, टाइम बिल्कुल भी नहीं रहेगा, विद इन सेकंड ये इन्वेस्टमेंट कर लेगा। एंड इनमें से जो भी खराब कंपनी होगी, अगर खराब कंपनी नहीं भी होगी तो भी क्या करेगा, इसमें से पैसा निकालेगा और नई कंपनी में डाल देगा। इसलिए क्या है दोस्तों, इसमें रिटर्न आपको काफ़ी बेटर मिलते हैं और कभी कभी क्या होता है दोस्तों, इसमें आपको रिस्क भी देखने को मिलता है, ये डाउन भी जाता है। आपने एक चीज़ देखी होगी, मैंने लास्ट वीडियो बनाया था उसमें मैंने आपको एक स्क्रीनशॉट बताया था, मैंने कम्युनिटी में ये पोस्ट डाला था, मेरे क्वांट स्मॉल कैप के अंदर मैंने इन्वेस्टमेंट कर रखा है, लेकिन दोस्तों जिस दिन मेरा मार्केट डाउन गया, एक दिन के अंदर मेरा दोस्तों बारह सौ रुपए नेगेटिव गया था क्वांट स्मॉल कैप फंड। क्यों गया था? क्योंकि दोस्तों वो इस तरीके से काम करता है। इसीलिए दोस्तों अगर आपको क्वांट वाले फंड में इन्वेस्टमेंट करना है तो 10 साल से ऊपर के लिए आपका विजन है, मुझे 10 साल प्लस के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तो ही आप इन्वेस्ट करना, नहीं तो मत करना, ठीक है। सेकंड क्या है, focus on return. Focus on return का मतलब है ये ये चीज नहीं देखते हैं कि हमको वेट करना है या नहीं। जैसे मान लीजिए इनको पता पड़ा कि हाँ ये फंड है, अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है, नई कंपनी आई है, इनको पता पड़ गया, ये कंप्लीट उसका एनालिसिस करेंगे, देन क्या करेंगे, with in second with in second उसमें इन्वेस्टमेंट कर देंगे। अब ये ये नहीं सोचेंगे कि हम इसमें पैसा लगाएंगे तो वो डूब भी सकता है। इनका मेन मकसद ये होता है फोकस ऑन रिटर्न, कि हमको ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न जनरेट करना है। अब क्यों करना है? इनने 50 से 60 जो कंपनियों में पैसा लगा रखा है वो ऑलरेडी इनको रिटर्न बना के दे रही है, लेकिन इनका फोकस ये है कि अगर इनसे भी बेटर कोई कंपनी मार्केट में आती है तो हमको उसमें इन्वेस्टमेंट करना है। इसलिए इनका मेन फोकस होता है कि फोकस ऑन रिटर्न, हमको रिटर्न पे काम करना है। ठीक है, तीसरा पॉइंट है timing is everything. Timing is everything का मतलब ये है, ये तुरंत प्रभाव से काम करने में विश्वास रखते हैं, विद इन सेकंड काम करने में। आज एनालिसिस हुआ तो आज ही की आज इन्वेस्ट होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आज आपने पूरा एनालिसिस कर लिया, कल उसको चेक करेंगे, फिर जो हमारे फंड मैनेजर है उनका कंप्लीट एनालिसिस करेंगे, देन चौथे पांचवें दिन इन्वेस्टमेंट करेंगे। नहीं, विद इन सेकंड आज आज हैंड टू हैंड चेक करा, कंप्लीट पता पड़ा कि ये कंपनी मार्केट में नहीं आई है, कंप्लीट उसका फंडामेंटल चेक करा, फंडामेंटल चेक करते के साथ ही पता पड़ गया अगर सही है तो विद इन सेकंड क्या करेंगे, जो पैसा है उसमें इन्वेस्ट कर देंगे। तो क्या है दोस्तों, कंप्लीट ये तीन पॉइंट है, इसीलिए जो हमारे क्वांट के फंड हैं वो आपको काफी अच्छा रिटर्न बना के देते हैं। यहाँ पे दोस्तों कंप्लीट मैंने थ्योरिकल आपको बता दिया है जिससे ईजिली आप समझ सको। हमारे जितने भी Mutual Fund है वो उनके जो अंदर का वर्किंग रहती है, जो इन्वेस्टमेंट फिलॉसफी होती है वो अलग होती है, लेकिन जो क्वांट के फंड की फिलॉसफी है वो कुछ इस तरीके से है। क्या है दोस्तों, ये बाइंग एंड सेल पे विश्वास रखते हैं जिससे इनको रिटर्न ज़्यादा मिल सके, फोकस ऑन रिटर्न। ठीक है, ये नहीं है कि हमको जैसे मान लीजिए 60 की 60 कंपनी है, 60 का कंपनी है अभी एक्चुअल में इनको अच्छा रिटर्न दे रही है, तो ये ये नहीं सोचेंगे कि 60 कंपनी अच्छा रिटर्न दे रही है तो मार्केट में जो नई कंपनी आ रही है उसमें हम इन्वेस्ट नहीं करेंगे। इनका कहने का मतलब है अगर 60 कंपनी हमको 60 कंपनी अगर हमको 70% का रिटर्न दे रही है ना, तो नई कंपनी आ रही है, क्या पता अगर हम उसमें इन्वेस्ट करें तो हमारा जो ये रिटर्न है वो 80% में कन्वर्ट हो जाए। तो ये इस चीज़ पे विश्वास रखते हैं और टाइमिंग इज एवरीथिंग, इसलिए विद इन सेकंड ये वर्क करते हैं, विद इन सेकंड इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो दोस्तों ये तीन पॉइंट है जिस पे ये काम करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी एंड आज से पहले आपको ये चीज़ पता थी या नहीं, कमेंट करके जरूर बताइए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री श्याम दोस्तों, जय श्री राधे।